तो फ्रेंड बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 5000 वाट के poweramplifier के बारे में। फ्रेंड चार पांच poweramplifier मैंने यहाँ ऐड किया है इस वीडियो में और उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे कि कौन से एम्पलीफायर पे हम लोग कितना वाट लोड डाल सकते हैं, उसका जो लोड कैलकुलेशन है फ्रेंड क्या है और कितना अभी उस एम्पलीफायर का प्राइस है। जो कि प्राइस फ्रेंड जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ वो हमारे लोकल मार्केट देवघर का प्राइस होगा। तो किसका कितना प्राइस है और कौन से एम्पलीफायर पे हम कितना लोड डाल सकते हैं और कौन सा एम्पलीफायर हमारे लिए बेस्ट रहेगा, यही हम जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं फ्रेंड। तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड बिना लेट किए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो भाई लोग आप लोग यहाँ देख रहे हैं मैं चार एम्पलीफायर को ऐड किया हूँ, जिसमें से सभी एम्पलीफायर अच्छे ब्रांड का एम्पलीफायर है फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए हम लोग एक एक एम्पलीफायर के बारे में डिटेल जानेंगे, साथ में हम प्राइस की भी बात करेंगे, जो कि प्राइस फ्रेंड 2024 का प्राइस होगा, अभी का लेटेस्ट प्राइस होगा। तो चलिए आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो फ्रेंड सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ स्ट्रेंजर एम्पलीफायर के बारे में। स्ट्रेंजर का ये जो एम्पलीफायर है फ्रेंड, इसका मॉडल नंबर आपको एस पी बी फाइव के देखने को मिलेगा। फ्रेंड ये जो एम्पलीफायर है एक 5000 वाट का एम्पलीफायर है। तो चलिए इसके आउटपुट वाटेज की हम बात करते हैं सबसे पहले। तो फ्रेंड ये डुअल चैनल वाला एम्पलीफायर है, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा। और इसका जो फर्स्ट चैनल है फ्रेंड ये दो ओम पे 2500 वाट देता है और दूसरा चैनल जो है ये भी दो ओम पे 2500 वाट आउटपुट देता है फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ बहुत भाई लोग बोलते हैं कि क्या इस एम्पलीफायर को हम लोग एट ओम और फोर ओम पे रन करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते हैं। तो मैं यहाँ आपको बता दूँ फ्रेंड कि कंपनी रिकमेंड नहीं करती है, लेकिन आप यदि चलाना चाहते हैं तो चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। स्ट्रेंजर का एम्पलीफायर बहुत अच्छा एम्पलीफायर होता है फ्रेंड और एट ओम फोर ओम सब पे रन कर जाता है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं इस एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड इसका जो प्राइस होने वाला है वो होने वाला है हमारे मार्केट के हिसाब से वो है इकतालीस हज़ार पाँच सौ। अब आपके मार्केट में क्या प्राइस है फ्रेंड, यदि आपको पता होगा तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले एम्पलीफायर की ओर। तो फ्रेंड अगला जो एम्पलीफायर है वो है एन एक्स ऑडियो कंपनी के तरफ से। फ्रेंड इस एम्पलीफायर के मॉडल नंबर की बात करें तो इसका मॉडल नंबर आपको एम टी बारह सौ एक देखने को मिलेगा। इस तरह के एम्पलीफायर का जो यूज होता है फ्रेंड अधिकतर बैस बजाने के लिए किया जाता है, और यदि आप बैस के लिए इस एम्पलीफायर को लेना चाहते हैं तो आप परफेक्ट सोच रहे हैं फ्रेंड। तो ये एन एक्स ऑडियो बेहतरीन एम्पलीफायर फ्रेंड बैस के लिए। अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के आउटपुट वाटेज के बारे में। तो स्टूडियो मोड में आउटपुट की बात करें फ्रेंड तो ये एट ओम पे तेरह सौ पचास वाट का पर चैनल आउटपुट देता है, फोर ओम पे अठारह सौ पचास वाट का पर चैनल आउटपुट देता है और टू ओम पे पच्चीस सौ वाट का पर चैनल आउटपुट देता है ये एम्पलीफायर स्टूडियो मोड में। तो फ्रेंड अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड आउटपुट के बारे में। आप इस एम्पलीफायर को ब्रिज मोड पे भी चला सकते हैं। तो चलिए इसका आउटपुट के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ जो ब्रिज मोड में आउटपुट है फ्रेंड ये एट ओम पे सैंतीस सौ वाट का आउटपुट देता है और फोर ओम पे अड़तालीस सौ वाट का आउटपुट देता है। फ्रेंड ये ऑलराउंडर एम्पलीफायर है, आप इसे कहीं भी यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा, आप अपने हिसाब से इसे चला सकते हैं फ्रेंड।
बात करें इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर के बारे में तो फ्रेंड ये जो एम्पलीफायर है इसका डंपिंग फैक्टर आपको 800 देखने को मिलेगा। यानी कि फ्रेंड ये बेस के लिए काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर होने वाला है। हालांकि आपको बता दें यदि आप इस पर 15 इंच स्पीकर चलाना चाहते हैं तो कम से कम 800 से 1000 वाट का स्पीकर चलाइए। यानी कि फ्रेंड आप कम से कम इस पर 4 इंच वॉइस कॉइल वाला स्पीकर यूज कीजिए फ्रेंड, तो जाके आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा और आपका आप जो स्पीकर है वो भी सेफ रहेगा फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो यहाँ जो एम टी बारह सौ एक का हमारे एरिया में प्राइस है फ्रेंड वो है सत्तावन हज़ार। अब आपके एरिया में क्या प्राइस है यदि आपको पता है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड अभी तक हम लोगों ने दो एम्पलीफायर का कुछ डिटेल देख लिया, अब हम लोग बढ़ते हैं तीसरे एम्पलीफायर की ओर। तो फ्रेंड अगला जो एम्पलीफायर है ये है एरोन्स कंपनी के तरफ से, जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं फ्रेंड। और इस एम्पलीफायर के मॉडल नंबर की बात करें तो इसका मॉडल नंबर आपको एच डी सात हज़ार एक देखने को मिलेगा फ्रेंड। फ्रेंड अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के स्टूडियो मोड में आउटपुट की। तो ये जो एम्पलीफायर है फ्रेंड ये एट ओम पे तेरह सौ वाट का आउटपुट देता है। यानी कि फ्रेंड यदि आप एक एक बेस एक एक चैनल पे लगाना चाहते हैं तो आप तेरह सौ से चौदह सौ वाट का बेस आराम से चला सकते हैं इसके हिसाब से, लेकिन आप कुछ ज़्यादा भी लोड डाल सकते हैं फ्रेंड। बाकी बात फोर ओम पे बात करें तो फ्रेंड यहाँ आप देख पा रहे हैं फोर ओम पे जो इसका आउटपुट है फ्रेंड वो है दो हज़ार वाट पर चैनल। फ्रेंड आप यहाँ यदि दो दो बेस पर चैनल चलाना चाहते हैं तो आप इसके हिसाब से हज़ार वाट का चला सकते हैं, दो दो बेस पर चैनल, लेकिन फ्रेंड आप इस पर कुछ ज़्यादा लोड डाल सकते हैं। और इसके साथ साथ टू ओम की बात करें तो फ्रेंड यहाँ टू ओम आप यहाँ देख पा रहे हैं कि ये छब्बीस सौ वाट का पर चैनल आउटपुट दे रहा है टू ओम पे। यानी कि फ्रेंड यदि आप टॉप चलाना चाहते हैं इसमें टू ओम के हिसाब से तो फ्रेंड आप दो दो बॉक्स एक एक चैनल पे चलाएंगे, यानी कि टोटल चार बॉक्स, और आपको जो स्पीकर लगाना है फ्रेंड वो आपको इसके हिसाब से 600 वाट का स्पीकर डालना है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये एम्पलीफायर जो है आप इस पर काफ़ी ज़्यादा लोड डाल सकते हैं, इसके हिसाब से जो आउटपुट दे रहा है उसके हिसाब से मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ। अब हम लोग बात करते हैं इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड में आउटपुट की। तो फ्रेंड ये जो एम्पलीफायर है ये ब्रिज मोड में एट ओम पे चार हज़ार वाट का आउटपुट दे रहा है और फोर ओम पे बावन सौ वाट का आउटपुट दे रहा है ब्रिज मोड में फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ आप देख पा रहे हैं कि इसका आउटपुट किस प्रकार से है। इसके वाटेज आउटपुट को देख के फ्रेंड हम लोगों को ये पता चल रहा है कि ये बावन सौ वाट का एम्पलीफायर है। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं टू ओम पे छब्बीस सौ वाट का पर चैनल आउटपुट दे रहा है फ्रेंड। अब हम लोग बात करते हैं फाइनली इस एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड ये जो एम्पलीफायर है एरोन्स का H D seven double zero one यानी कि सात हज़ार एक एम्पलीफायर फ्रेंड, इसका जो प्राइस है वो हमारे एरिया में है अभी पैंसठ हज़ार। फ्रेंड आपके एरिया में कुछ ऊपर नीचे प्राइस हो सकता है। तो फ्रेंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा एम्पलीफायर है, लेकिन ये महंगा भी है। तो फ्रेंड चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले एम्पलीफायर की ओर। तो अगला जो एम्पलीफायर है फ्रेंड वो है एस एल वी कंपनी के तरफ से, जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। और इस एम्पलीफायर के मॉडल नंबर की बात करें तो फ्रेंड इसका मॉडल नंबर आपको एस एल वी पाँच हज़ार दो देखने को मिलेगा फ्रेंड।
अब हम लोग बात करते हैं इस एम्पलीफायर के स्टूडियो मोड में आउटपुट की। तो फ्रेंड ये जो एम्पलीफायर है स्टूडियो मोड में एट ओम पे चौदह सौ वाट का पर चैनल आउटपुट देता है और फोर ओम पे इक्कीस सौ वाट का पर चैनल आउटपुट देता है और टू ओम पे अट्ठाईस सौ वाट का पर चैनल आउटपुट देता है। तो फ्रेंड इसके आउटपुट वाटेज को देख के हम लोगों को ये पता चल रहा है कि ये एक छप्पन सौ वाट का एम्पलीफायर है फ्रेंड, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं अट्ठाईस सौ वाट का पर चैनल आउटपुट है टू ओम पे। अब हम लोग बात करते हैं इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड में आउटपुट की। तो फ्रेंड ये जो एम्पलीफायर है ब्रिज मोड में एट ओम पे बयालीस सौ आउटपुट देता है और फोर ओम पे जो है फ्रेंड ये छप्पन सौ वाट का आउटपुट देता है ब्रिज मोड में। तो चलिए फ्रेंड अब हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर के बारे में। तो फ्रेंड ये जो एम्पलीफायर है इसका डंपिंग फैक्टर आपको 800 देखने को मिलेगा। यानी कि फ्रेंड जैसा कि आपने देखा जो एन एक्स ऑडियो का एम टी बारह सौ एक है फ्रेंड, उसका भी डंपिंग फैक्टर 800 था। तो इस हिसाब से फ्रेंड दोनों एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर सेम है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं सीधे इस एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड इस एम्पलीफायर का जो प्राइस है हमारे मार्केट में वो है अभी चवालीस हज़ार, यानी कि फ्रेंड एस एल वी का पाँच हज़ार दो एम्पलीफायर जो है फ्रेंड इसका प्राइस है चवालीस हज़ार। आपके मार्केट में कितना प्राइस है यदि आपको पता है तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड यहाँ आप देख पा रहे हैं कि मैंने आपको यहाँ टोटल चार एम्पलीफायर के बारे में डिटेल दिया है, वो भी प्राइस के साथ। प्राइस जो था फ्रेंड वो हमारे लोकल मार्केट के हिसाब से वो भी 2024 का लेटेस्ट प्राइस था। तो फ्रेंड ये चारों एम्पलीफायर जो है एक बेस्ट कंपनी का एम्पलीफायर है फ्रेंड। तो फ्रेंड आप इन चारों एम्पलीफायर में से किस एम्पलीफायर को यूज करते हैं और यदि नहीं भी यूज करते हैं फ्रेंड तो आपको कौन सा एम्पलीफायर अच्छा लगता है इन चारों में से। और फ्रेंड आपको बता दें कि अभी आप कौन सा एम्पलीफायर यूज कर रहे हैं और कैसा रिजल्ट आपको मिल रहा है वो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड, ताकि हमारे जितने भी भाई लोग जुड़े हैं सबको पता चल जाएगा कि कौन सा एम्पलीफायर से कैसा रिजल्ट मिलता है फ्रेंड और कौन सा एम्पलीफायर बेस्ट होता है, कौन सा हमें लेना चाहिए फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कीजिए फ्रेंड, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर दीजिए। मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।